सात्मा अध्याय तब फरीसी और कई एक शास्त्री जो यरुशलेम से आये थे उसके पास इकठे हुए उन्होंने उसके कई एक चेलों को अशुद्ध अर्थात बिना हात धोए रोटी खाते देखा फरीसी और सब यहुदी पुर्णियों की रीति पर चलते और जब तक भली भाती हाथ नहीं धोते तब तक नहीं खाते थे वे बाजार से आकर जब तक सनान नहीं कर लेते तब तक नहीं खाते थे बहुत सी और बाते थी जो उनके पास मानने के लिए पहुचाई गई थी जैसे कटोरों और लोटों और तांबे के बरतनों को धूना मांजना उन फरीसियों और शास्त्रियों ने उससे पूछा तेरे चेले क्यों पूर्मियों की रीतों पर नहीं चलते और बिना हाथ धोई रूटी खाते हैं उसने उनसे कहा यशाया ने तुम कपटियों के विशय में बहुत ठीक भविश्यद्वानी की जैसा लिखा है ये लोग होटों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझसे दूर रहता है ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं मनुष्यों की आज्याओं को धर्मो पदेश करके सिखाते हैं तुम परमेश्वर की आग्या को टाल कर मनुश्यों की रीतियों को मानते हो। और उसने उनसे कहा तुम अपनी रीतियों को मानने के लिए परमेश्वर की आग्या कैसी अच्छी तरह टाल देते हो। मूसा ने कहा है कि अपने पिता और अपनी माता का आदर कर और जो कोई पिता वा माता को बुरा कहे वो अवश्य मार डाला जाए परंतु तुम कहते हो कि यदि कोई अपने पिता वा माता से कहे कि जो कुछ तुझे मुझ से लाब पहुँच सकता था वो कुर्बान अर्थात संकल्प हो चुका तो तुम उसको उसके पिता या उसकी माता की कुछ सेवा करने नहीं देते इस प्रकार तुम अपनी रीतियों से जिने तुमने ठहराया है परमेशवर का वचन टाल देते हो और ऐसे ऐसे बहुत से काम करते हो उसने लोगों को अपने पास बुला कर उनसे कहा तुम सब मेरी सुनो और समझो ऐसी तो कोई वस्तु नहीं जो मनुष्य में बाहर से समा कर अशुद करे परन्तु जो वस्तु में मनुष्य के भीतर से निकलती है वे ही उसे अशुद करती है यदि किसी के सुनने के कान हो तो सुन ले जब वो भीड के पास से घर में गया तो उसके चेलों ने इस द्रिश्टांत के विशय में उससे पूछा उसने उनसे कहा क्या तुम भी ऐसे न समझ हो? क्या तुम नहीं समझते? कि जो वस्तु बाहर से मनुष्य के भीतर जाती है वो उसे अशुद्ध नहीं कर सकती? क्योंकि वो उसके मन में नहीं परंतु पेट में जाती है और संडास में निकल जाती है ये कहकर उसने सब भोजन वस्तूओं को शुद्ध ठहराया फिर उसने कहा जो मनुष्य के भीतर से निकलता है वही मनुष्य को अशुद्ध करता है क्योंकि भीतर से अर्थात मनुष्य के मन से बुरी चिंता, विभिचार, चोरी, हत्या, परस्त्री गमन, लोब, दुष्टता, छल, लुच्पन, कुद्रिष्टी, निंदा, अभिमान और मुर्खता निकलती है ये सब बुरी बातें भीतर ही से निकलती हैं और मनुष्य को अशुद्ध करती हैं फिर वो वहां से उठकर सूर और सैदा के देशों में आया और एक घर में गया और चाहता था के कोई ना जाने परंत वो छिप ना सका और तुरंत एक स्त्री जिसकी छोटी बेटी में अशुद्ध आत्मा थी उसकी चर्चा सुनकर आई और उसके पामों पर गिरी ये यूनानी और सूरुफिनी जाती की थी और उसने उससे बिनती की मेरी बेटी में से दुष्टात्मा निकाल दे उसने उससे कहा पहिले लड़कों को त्रिप्त होने दे क्योंकि लड़कों की रोटी लेकर कुट्टों के आगे डालना उचित नहीं है उसने उसको उत्तर दिया उसने उससे कहा इस बात के कारण चली जा दुष्टात्मा तेरी बेटी में से निकल गई है और उसने अपने घर आकर देखा कि लड़की खाट पर पड़ी है और दुष्टात्मा निकल गई है फिर वो सूर और सैदा के देशों से निकल कर दिक पुलिस देश से होता हुआ गलील की जील पर पहुँचा और लोगों ने एक बहरे को जो हकला भी था उसके पास लाकर उससे बिनती की कि अपना हाथ उस पर रखे तब वो उसको भीड से अलग ले गया और अपनी उंगलियां उसके कानों में डाली और थूक कर उसकी जीब को चुआ और स्वर्ग की ओर देखकर आह भरी और उससे कहा इप्फता अर्थात खुल जा और उसके कान खुल गए और उसकी जीब की गांट भी खुल गई और वो साफ साफ बोलने लगा तब उसने उन्हें चिताया कि किसी बने कहना परन्त जितना उसने उन्हें चिताया उतना ही वे और प्रचार करने लगे और वे बहुत ही आश्चर्य में होकर कहने लगे उसने जो कुछ किया सब अच्छा किया है वे बहरों को सुनने की और गुंगु को बोली की शक्ती देता है